पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
बिहार में चल रहे राजनीतिक उठापटक के बीच कई राजनीतिक घटनाएँ लगातार चेंज हो रही हैं। एक तरफ जहाँ ये दावे किए जा रहे हैं कि सरकार बहुमत हासिल कर लेगी, वहीं दूसरी तरफ ये भी कहा जा रहा है कि सरकार बहुमत हासिल नहीं कर पाएगी और सरकार गिर जाएगी। इन सारी बातों को लेकर के इस उधेड़ बुन के बीच एक बड़ी खबर, एक बड़ी ब्रेकिंग खबर आ रही है। ये खबर सीधे राजभवन से होती हुई आ रही है। राजभवन से जो खबर आ रही है वो खबर फ्लोर टेस्ट से ठीक पहले कहीं ना कहीं इस एक बड़ी खबर के रूप में देखा जा रहा है। आपको बता दें कि जो वर्तमान परिस्थिति बनी है उसमें ये कहा जा रहा है कि कहीं ना कहीं अगर फ्लोर टेस्ट में नीतीश कुमार सफल नहीं हुए या नीतीश कुमार को लगा कि फ्लोर टेस्ट में उनके पास संख्या बल नहीं है तो ऐसी स्थिति में राजभवन की भूमिका बढ़ जाएगी। आपको बता दें कि इस बीच लगातार राजभवन निशाने पर है और राजभवन के तरफ ही सारे लोग देख रहे हैं क्या होगा क्या नहीं होगा, क्योंकि जब विधानमंडल की कार्रवाई शुरू होगी तो सबसे पहले राज्यपाल का अभिभाषण होगा, उसके बाद ही आगे की कार्रवाई बढ़ेगी। लेकिन इससे ठीक पहले आपको बता दें कि हमने कई बार आपको खबरों में बताया है कि जो बिहार की राजनीति है उसमें अचानक से एक नया मोड़ आया है और ये मोड़ तब आया है जब विपक्ष ने, खास करके महागठबंधन ने ये बातें कह दी है कि खेल अभी बाकी है। विधायकों को अलग-अलग जगह कैद करके रखा हुआ है, जहां एक तरफ कांग्रेस ने अपने विधायकों को सबसे पहले हैदराबाद भेज दिया तो वहीं दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी भी अपने विधायकों को लेकर के पूरी की पूरी टीम विधायकों की, विधान परिषदों की पहुंच गई है गया। गया में कई तस्वीरें सामने आई हैं। ये देख करके आपको लग रहा होगा कि कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी भी इस संशय की स्थिति में अपने तरफ से कोई कमी नहीं छोड़ना चाहती है। वहीं बात करें तो पिछले 12 घंटे से अधिक समय हो गए और राष्ट्रीय जनता दल के साथ-साथ वाम दलों के विधायक भी तेजस्वी यादव के आवास पर हाउस अरेस्ट हो गए हैं। उन सभी लोगों को बुलाया गया था और वहां 24 घंटा तक उन लोगों को साथ रहने की बात कही गई है। उसमें सारी व्यवस्थाएं हो रही हैं। ये सारी बातें आपने सुनी भी होंगी और हमने खबरों में आपको बताया भी है। वहीं बात करें तो जनता दल यूनाइटेड को लेकर के संशय की स्थिति बनी हुई है। कल जिस तरह से श्रवण कुमार के आवास पर विधायकों को भोज में बुलाया गया था, कई विधायक गायब नजर आए। हालांकि उस उनके गायब होने का कारण भी भारतीय जनता पार्टी और जनता दल यूनाइटेड ने बताया है। लेकिन इस बीच में आपको बता दें कि जीतन राम मांझी के यहाँ भी महागठबंधन से संदेश भेजा गया था और जिस तरह से जीतन राम मांझी से सीपीआईएमएल नेता महबूब आलम जाकर के मिले, उसको लेकर के भी चर्चाएं तेज हो गई हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि जो हम आपसे बात कहने आए हैं वो बात काफ़ी कुछ मजबूर करती है कहने के लिए कि अचानक से राजभवन में गतिविधियां बढ़ गई हैं। आपको बता दें कि फ्लोर टेस्ट से ठीक पहले जो राजभवन की गतिविधि है उसमें काफ़ी परिवर्तन आया है और कई लोगों को बदला गया है।
खास करके अगर बात करें तो राजभवन में जो कानूनी सलाहकार की टीम थी राजभवन में, उस टीम को पूरी तरह से बदल गया, बदल दिया गया है। हो सकता है कि इसके कारण और कई हों, लेकिन फ्लोर टेस्ट से ठीक पहले इस तरह के परिवर्तन को कहीं ना कहीं सरकार के बचने और सरकार के गिरने से जोड़कर देखा जा रहा है। कहा यह जा रहा है कि संवैधानिक संकट आने पर राजभवन क्या एक्ट करेगा, ये सबसे महत्वपूर्ण बात है। और क्या भारतीय जनता पार्टी राजभवन को एक्शन में लाने की कोशिश कर रही है। आपको बता दें कि सीनियर अधिवक्ता कृष्णनंदन सिंह बने हैं मुख्य सलाहकार, राजीव रंजन कुमार पांडे बने हैं विधि सलाहकार और जनार्दन प्रसाद सिंह भी विधि सलाहकार की टीम में शामिल किए गए हैं। इससे पहले आपको बता दें कि वाई वाई गिरी थे मुख्य विधि सलाहकार। अब इस बदलाव को लेकर के बिहार की राजनीति में एक बार फिर से हलचल शुरू हो गई है कि आखिर जब कल फ्लोर टेस्ट शुरू होगा उससे पहले राजभवन की भूमिका क्या होगी। क्या राज्यपाल के पास विधानमंडल की कार्रवाई शुरू होने से पहले हलचल बढ़ जाएगी या फिर राज्यपाल जब विधानमंडल की संयुक्त अधिवेशन को संबोधित करेंगे उसके बाद ये प्रक्रिया शुरू होगी। लेकिन ये भी बातें कही जा रही है कि यह सामान्य प्रक्रिया है और इस तरह के बदलाव अक्सर होते रहते हैं, लेकिन जो वक्त है, हालात हैं, उसकी नाजुकता को देखा जाए तो कहीं ना कहीं राजभवन में हुए इस बदलाव को लेकर के चर्चाएं शुरू हो चुकी हैं। क्या होगा ये तो आने वाला वक्त बताएगा, इंतजार कीजिए और 24 घंटे में सब कुछ होकर के क्लियर हो जाएगा।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह बिहार के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।